तमस्कार निर्माण ने उसने विशेश रजुवात वागबारस मां हों खुश्पु आप सवनों स्वागत करूँ छो दिवाणी नी सत्तावार वीते पर परागत रीते शरुवात धती होया और पहलो दिवस एटले के वागबारस आजे गुजरात नी वाद करवामा आवे तो सव कोई वागबारस नी उजवनी करी रहा चे आज थीज रंगोली पूर्वानी पन शरुवात करवामा आवे चे दिवडा मुकवामा आवशे दरीक लोकुना घरांगले दिवडा ओनी रोशनी थी घर चलहली उट शे ने सव प्रत्थम तो आपने दिवडी पहला जे उस्वनी सरुवात थाए त्यामा एकादसिती सरुवात थाए परन्तु जे वागबारस धन्तेरस काड़ी चाउदस दिवाडी नुतन वर्षाबिन नंदन अने भाईबी चे आम पांच प्रकाना मुक्यत तेहवारो दिपावली पर्वमा उजवामा आवे चे आने आज इतले के वागवारस अने बीची दिते जुए तो वागवारस जैने गउवस्षद वादसी पंड क्यहों मावे छे अने आसो महिना नी बारस इतले वागवारस अने आ प्रमाणे जुए तो बारस नूं महत्तों सुछे तो आपना स्विमल भागवत माँ जुएतने प्रमाणे के पांच गिनानेंद्रिय पांच कर्मेंद्रिय चे दस्मों मन चे अने अग्यार्मों एनी साथे बुद्धी जोडाए चे आम द्वादस अंक बने चे अने आजे आज संस्कार अने संस्कुटी नू पर्व अने एनो समन्वे साधना अने सक्ति नो जे उपास्तनानों महिमा एटले के जे वागवारस आज गवश्तत वादसी ने पर आपने समझी लई है कि आ दिवसे व्यापारियों जे पोताना चोपड़ावों ना जे इसाप माने चे जैने वाग माडवों के आवे चे अने आ वाग माडवा एटले कि ए नामनों एक दैत्तिय हतो एनो नास कर्यों हतो और अने एवु पु आने ए दिवसे गायने वाचडानी पुजानु खुब महत्व सास्त्रम वतावियों छे आपना पुराण कारोए आरिते जे आपे जे प्रस्टन कर्यों वाग बारसनु महत्व सुचे तो आ प्रमाणे दिपावलीना परवमा वाग बारसनु महत्व आरिते पुराणों मा ब त्यारे समझीश काये छे कि तेहवार वर्ष मां जी सवथी मोटो तेहवार गणवामा आतो है तेनी शरुवात नेती थी ओनी वाद करवामा आवे तो तेनू महत्वत अनिरूज होए छे दिलिपभाई आगण वदिये तो दरीक तेहवार नी साथे कईकने कईक पाउराणिक क पाउराणिक कथा रहेली होए छे अनि आ पाउराणिक कथा मां वागबारस्त नी कथा मां आम जुए तो प्राचिन समय नी अंदर सुवणपूर नामनू एक नगर हतू अनि ए नगर मां देवदानी नामे एक राजा हातो अनि ए देवदानी राजा ने ब्यापत्तनी हती एक नू नाम सिता हातू अनि बिजी पत्तनी नाम गीता हातू अनि पसुप्रक्ते अपार प्रयम राखता अनि ए सिता ए ब्याशनू और पसुपालनू पालन करे अनि जे बिजी पत्तनी जे गीता चे गायनी शेवा करती परन्तु बन्ने वचे थोड़ी इर्षा हाती अनि ईश्राणा कारण निए चितां जए इश्रा करियतीया चितांप एवाषाराण प्रतिपालक गौ और ब्रह्मनों नी रक्षा करवी जुए परंतु आ शिताए आजे वाषडानों वद्ध कर्यों अने जैना कारणे आ देवदानी राजा खुब हैरान परेशान थवा लाग्यों नगर मां बदा दुखी थवा लाग्या अने जैनाती जनता त्राहिमां त्राहिमांना कारणे बदा राजा पासे जाए छे त्यारे राजाय ने एक वर्दान मड़े छे एने आकास्वाणी नो संदेश्त मड़ें के तमें आई ते गववत्या करियों हाम आवी छे और आ गाये ने अंदर जे 33 करुड देवता होए छे और ए 33 करुड देवता मां त्यारे लक्षमी जी ने स्थान मांटे मागणी करे चे त्यारे लक्षमी जी ने कहिऊ त्यारे तमे मारू गोमाई बनो अन्य गोमाई एटना के गाये नू छान आजे पन गायों नी अंदर जे गाया ना छाननों बवग परम पवित्र महिमा रहलो छे जैने गोमय कहे छे गोमय वसते लक्षमी ही गाया नी अंदर जे गोबर छे एने गाया नों गोबर जे छे लक्षमी अनों वास रहलो छे अने आजना साम्प्रत परिश्थितिती मां इन प्रति दिन सांपरत प्रइस्तितिंगे मा जीव इंसा न थवी जूए सास्त्रों माने पूराणों मा बतावया प्रमाने यह गोमय वसते लक्ष्मी गाए ना गोबर माजी लक्ष्मी नंव वास्रयो चे यो भगवान ची क्रश्चन तो गोवाडी आता अने भगवान गायोबु वाहली यती एटला माटे वसुदेव वसुतम देवं कौंस चानूर मर्दनम देव की परमानंदम क्रस्टनम वन्दे जगत गुरूम आम भगवान ची क्रस्टन ने गायोबु वाहली यती परन्तु आपे खुब सुन्दर प्रस्टन कर्यों ता पवरानी कथा नी आर इते जे राजा हातो देवदानी नामनो राजा ए शिता ने गिता नामनी ब्यापत्नी होती और एक भेस पाड़े और भीजी घाय पाड़ेन गायोबु वाहला नो जे वद्द कर्यों अन्न वद्द कर्यों अन्न वद्द कर्यों फरीती अन्ने आकासवाणी थाई अन्न माध्यम थी एमने आ द्वादस गौवश्च नामनो वाग बारशनों उत्वास कर्यों यम नियम सैयम साथे एमने ए दिवसे गायाने वाशडानों पूजन कर्यों ते दिवस थी फरी थी ए नगर नियर्द बदा सुखी थाया आ प्रमाने कोई जीव इंचा न कर्वी जुए आजना आ निर्मान चनल ला माध्यम थी एक च्वक्रस कई शकाया अइंसा पर्मो धर्म हां अइंसा श्रेष्ट वस्तुचे कोई प्रकार नी जीव इंचा थवी जुए नहीं बिल्कुल तो पवराणिक कथा कही चंकडायली छे काया प्रमानिक पवराणिक कथा मापन प्र द्वादशी केहवामा आवे चुन तेनी साथे व्रत करवानू पण महात्मय अनोखी रिते संकडायलू छे तो तेनी व्रत अने पूजा निवीती शूँचे जी बहु सुन्दर प्रस्तना आपे करयो चे गौवस्त द्वादशी सामाटे गोमाय वसकते लक्ष्मी गायनी गोबर जेचे अने पवित्र बतावा मा आवे चे अने एमा दी प्वजिटीवी एनरजी आपण दे प्राप्त थाही चे प्राचिन समय निंह अन्दर गामडाओनी अंदर द्वादस एटले के बारस वाग बारस ना दीवेश ये गामड़ाओमा गरनी अंदर गायोना चान नो लिपण करऊ माऊदुँँँँँँँँ अन्ने लिपणची एक गरनी अंदर एक एनरजी प्राप्त मरती हती है आने एक शमयनी अंदर एक गवश द्वादसी माँ तमें जुऊ तो जैनाती सूक शान्ती ने सम्रुद्धी एक परिवार ने अंदर आपड़ने एक गवश द्वादसी इतला माँते के जैने अंदर सौप परिवार साथे मरी ने जमता आज ये प्रण गणायवा परिवारों छे साजे तो एक वार तो दिवस मां साथे ब्यसी ने जमे छे सहनाव वतु सहनव भुनक्तु सहविलियम करवा वहे तेजस्विना वधी तमस्तु मां विद्विशाव वहे इतला माटने वेद अन सास्तों न उपनी सदों मां आपनों परिवारों नी कोई सब्वियन ना होए तो लिराह जोमाव दी साथे मेरी ब्यसी ने बदा जमता आज ये भोजन माथी भाव गयो आज ना सांप्रत पैस्तिति मां कोई नी पासे समय न थी समय नों बहुज बदाने अबाव जे परन्तु जे कुट्टुमों नी अंदर संस प्रिश्कार होए जा शिक्षन होए तेया साथे मेरी बदा जमे अने ए समय ने अंदर जे रगुवंस ना मर्यादा जे रगुवंस क्यावाए और राम्णा वंसज जे दिलिप महराज थे गया अन्दिलिप राजा जे थे गया तेमनी पत्नी नूनाम सुदक्षिना आतू अने सुदक्षिना ने पूत्र नहतो । अने पूत्र प्राप्ती मांटे पता ना गूरुजी वस्षिश्वत पासे जाए चे आने तेमने एमना आदेश प्रमाणे ए दिलिप महराज एक महराज एक मोटो यगन करायो अने एमने कयो तमे गयोव नी शेवा करो । हैमने द जुन्दर आहाराप्पा मावे गाय नी शेवा करे चाथे वाचडानी शेवा करे औने ए प्रहाणे ए समय तरे जता सुदक्षिनाने डिलिप राजाने पुत्र प्राप्त थयो आम रगुवस्मा बनेलिया सत्य घटना चे औने रगुवस्मा आइ एना अदारे वेद औने देवताओ छे एना माटे क्यों गणवदू ओछू छे आपड़ी वाणी टूंकी पड़े कान के ए वेदों ने उपनी सदों मा गायोंनु महत्तों विष्णू भगवान जयरे सिमत भागवत मा जुदा जुदा अवतारी पुरुसों नी कथा बतावी एमां दर्येक जे अने गउए सद्वादसी एक गायवास्रणानी शेवा करवानी और टैनू रक्षान करवानों आध दिवस एटले जने वागवार्स प्रण क्यावाई अने आध फुरुस जे गउए सद्वादसी रहे जू परनमा आ गउलकुल आजना दिव से शामाटे मा सरस्वति नी पूजानु महत वाजना दिव से खुब बदू रहेलुच खुब सुन्दर प्रस्ट चापनो जुटी बिल नीर्माण चनल ला मध्यम् थी या देविश्वरभूते शुवानी रूपेन संस्थिता नमस्तष्य नमस्तष्य नमस्तष कृष्व्ठ रृण धाम करें ची अनि बद्धा देवि देवियोना मंधीरों छे तंव्यम्री शिवाल्य जुओं reach पयें आमबाजी आंधाही इतल्य के घामयंतल olarak प्रात्मिक खळा गषडा खळा हए माद्यीक खळा मद्य मिक शारइव हए संस्कूत पा Enough TV मुरूं हो आट के इमेन चाना इर्पन कार्य कर ऐसे तो या चाओ खार दर चातरी द॥ सदना मेडवा माटेनु केंद्र ए मार सहस्वतिनु स्थान छे त्या दाइक स्कूलों कोलेजों मा अने संस्कूल पार्षाडव मा तो आजे पन आ वाग बारस धंतेश काड़ी चोदर दिवाडी पांच दिवस नो ते अनुस्थान थाई सहस्वति माताजी नुस अनुस्था आपने साचू शिक्षान सुझे न मार सहस्वतिनी अनुस्थान थाए इतला माटे या कुंदे नृतु सारहार धवला या सुब्रवर्स्तावरुता या वीना अवर दंडमंडितकरा या स्वेत्पद्माशना या ब्रह्मा चुतसंकरप्रभुतिभीर् देवैस दावंदिता सामांध पातु सरस्वति बगवति नेशेश जाध्या पहा आजे सरकारी प्रासिमीक्षणाओ प्राइवेट साड़ाओ स्कूलों मा शिक्षण जया प्वमावेचे त्या मा सहस्वतिनी अरद्ना करों मावेचे सरु आत्मा प्राथना थाए बाड़ सवसाथे मडिश्व्मू प्राचना थाए अने एतला माटे यादेवीश्यर भूते इश्व बुद्धि रुपेन सोचिता नमस्तस्ये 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 नमोनमः बुद्धिनी देवी माहरश्वति साधना करवाथी विद्यार्थियो सारी उपांष्टना ने साध पर दाई बने छे अने सिक्षन ना पाठ जिया भणाव मावेचे जे मा सरस्टी ने आराधना करवा मावेचे अने ए सुर्य प्राप्त करवा माटे सुर्य दैप्राप्त करवा माटे उठू पड़े और विध्यार्ती अवस्ता मा एक सयम पहलाना रुषी कूल समय ने अंदर अने लिए नालन्दा तक्ससिला जिवी पाठ्चाड़ा होती। अने पाठ्चाड़ावी अन्दर जे विद्याथि उता, ए विद्यार्थि होता इज शारू सिक्षन मेड़ावाते, सारा संस्कार मेड़ावाते, जैंके क्रश्ण ने सुधाँ माँ जिते पोता है गुरुआ या विमुक्ते आनि विद्यात्य आपने सद मार्गे लई जाये चे आनि विद्यात्य आपने सद कार्यों करवानी प्रेणा मड़े चे इटले के आजना सामप्रत युग मां दीन प्रति दीन शिक्षण नो महिमा वधतो जाये चे मार्ण सहस्वति नी साधना करवाती ग्णान अपनु वधे चे अनि मेगावी शक्ती आपनामा प्रतिपादि थाये चे आनि आरी ते सारू उज्वड जिवन जिवा माटे सारू शिक्षण जरूरी चे अनि मार्ण सहस्वति नों पूजन आपने हम्मेशा करो जुए और ज्य ज्यामके गुरुपुणी माँवे तो गुरुजयनु सन्मान पुजन करू जुए आ प्रमाणे मार सरसतीन अचुक आपनी उपर कुर्पा थाये चे अने ओम क्लीम नमा आयनु बीज मंत्र चे अने मार सरसतीनी साधना करवा थी हम्मेश्रा जिवन नियंदर सारा आपने जीनान मOWN मेड़रा मा इङुए आपने थी बीज़ान प्रमाने करवा थी हम्मेश्रा जिवन न यिंदर उतकरश थातु हए चे अनि उतकरश चरवा माते आपने विध्या प्राप्त करवा माते आपने नवी टेकनोल्यैं उप्योग ना माध्यम ठी आपने विश्यानी साथ कदम मिलावी ने रही शकिए ते माटे खुबज सरस्वती नी साधना अन उपार्शन नी आज समय ने अत्यांत आवश्यप जरूरी छे बिल्कुल बिल्कुल देलिब भाई तो सरस्वती पूझा नूं महत्पपन आपने जाने कि शाम आटे मां सरस्वती नी पूझा आर्चन खाश महत्म मानवा मावतु है त्यारे शूंखास महत्म उपवास न साथे जूड़ाईलू छे वागबारस नी लेने अने शूंख फाइदा चिवागबारस ना दिवस्पवास करवाना सरस्वत बूबेन कोई पन उस्षव अने त्यहवार आपने जारे एनू अनूस्थान करिए त्यारे यम नियम नियम न है अने सयम नू पालन साथे और यहमँ उपवास आपने वास उपवास नू आपना रुषी कारती जे क सास्तों पूरालों उपवास नूँ खुब महत्तो बतावियु छे ए साइन्टिपिक बाबत छे आपना सरीन नियंदर नियुट का पाणी होई छे आने ए सरीन मा आपने आडश न आवे ए माटे उपवास जरूरी छे जम्या पहला तमें सुर्य दे पहला उठो ज्याने ब्रह्म मुदत क्या अने आजे वागबारस मा जे उपवास नूँ महत्वा चे दरेक त्यावार मा दरेक जे कारिया मा कोई पुनम करे कोई अस्टमी करे कोई सारो दिवस आवे जमके कोई हनुमान जन्ती होई तो हनुमान जन्ती नूँ उपवास करे कोई भीम एकादशी करे गणा बदा वश् आखार उपर अखी स्वय नो आधार छे क्यों तमें आहार ग्रहन करोचो अरे लगे खोड़ाग तमें जे खोड़ाग जमऊंचो अने आपणा रुशी मुनियों ए बतावी ऊचे कि तमें ए जे आहार उपर ती आहारे वियावारे स्पष्ट वकता सुखिनो भवित आहारे व उपवास करवा थी आपना सरीन ने अंदर एक प्वजिटिव एनरजी मड़े तमने मार सक्ति उपर भरोस होई क्या तमने यह भूख पन लागती नथी औने तमें सारी ते सुन्दर कारिय जे तमारू मिशन चे जे वाग बारस नों महिमा चे और विद्या प्राप्त करवा मा जैना थी तमने भी पोजिटिव तमें एमा थी कारिय करी सको और एक खिटलाक आ उपवास ने जड़ता बनावी जड़ता उपवास करया पछी खिटलाक लोंको फलाहर करे तो सवाई बेतर अंगलास दूद पिए आर्ट-दस केड़ा खाए शाजे राज्यग्रानों शीरो आने काईकसरे घरी खाया और उपवास ने कोई मतलब नसे साचा अर्थमां निवेशक्तिनी आरा म अर्ट-द आयान करेरिप आ स सरीर केया श również कोंपलानने जोगी जबये अन ये ऊपवास करें नो महीमा खुब बता ये और आकरम ने अहार शुदी आ कमें वदेच्ऌे है औ आप सो दर्शक मित्रों ने जनावा मागूचू कि अम्मेशा तमारी अनुकुर्ता प्रमाने तमें उपवास करो परन्तु तमें एक नियम दक्की से के रात्रे वहला जेशुई वहला उठे वीर बढ़ बुद्धीने धन वदे शुखमा रहे चरी कि आपड़ा वेदों ने उपनी सदों मां बताई हुशे शास्त्रों मां के रात्रे जे वहलों सुझाए सवाए बर्म मुरत मां उठो जुए एक निया चार पांच वाग्याना समय नी वच्चे उठो तो तमें जोई तो एक दस दियो प्रयोक करी जो खुब बज़ा हो जाको दियो सारो जशे तमें जो उठीने काम करशो थोड़ी योग प्रयाणायम थोड़ी कर्षत करशो शरी मांते थोड़ी ध्यान लाक्षो तो च्वक्रस तमने फाइदा थाशे सवार वेला उठवाथी सुयोदे पहला उठवाथी खुब फाइदा उतता हुए छे आपड़ा वेदकालीन रूशी लेता नहीं बजानु पाणी पन न पीवे परन्तु आजना साम्प्रत पहिस्तिति मां आजे आप सोव जानों चो मारे कई क्यावानी जरूर ना थी परन्तु आजे दुख साथे मारे क्या हुआ पड़ेशे के आप सोवनी तब्या साथ्चावा मांटे उपवास न था तो क मुटा बाग ना घरो मा साजनु जम्मानु बार होए एम आप आर्नु आज बदो कच्रों खाओ अने अना थी सही न नुक्सान था एव मारू अंगत मानु चे अने सव दर्शक मित्वने मारी विननंती चे कि आप जेवी वाणी येव पाणी तमारी सारी क्यार आवे सारू इन अंदर नियमित कसरत, नियमित योग अने स्वाध्याय स्वाध्याय प्रवुति साथे अने प्रभूनो सत्चंग हरिना नामनु मरण और बहु मान्सिक शांती मिडवा माते जपा नाम यप यग्नोस भी जितला वने प्रभूनु नियमित तमें जप यगना करो यहमा को प्रति पॉपवास करवाथी एक आपनु शारीर सरसिते जड़वाई चे यह उआपना शास्तों मां घेदकाली रूशी मुनिए बता विलू चे जी प्रमाणे उपवासनों महत्वो पंड साथे जुडाईलू उपवास करवानी मान्यता पंड जुडाईली छे ते विशे पन आपने जाने उन उपवास करवाती कया-कया फाइदा उथाये छे परन्तुब ведनारीक रिते उपायदा फाइदा घाता होये तकि आपने जाने खे अधिलि बह्याकरों मा आवे तो वागदा उपन्ययक करवानी कोई को भुगा कर थे उपवास फ OFF आप अमारी साथे जुड़ाया आधमाम चर्च आमा भागली तो अमारा दर्शक ने माहिती पुरी पाड़ी ते विदल आपनो खुब को बाभार नमस्कार धन्यवाद तो हाल समय ना भावने कारणया कारिक्रम ने याथ थो भावी शू परन्तु आवाज अन्य विशेवनी स साथे फरीती मली शू अन्य निर्माण नियूस ना दरीक दर्शक मित्रों ने वाग बारस ने खुब-खुब शुब कामना आसाथे मने रज्या आप शो नमस्कार